Hey everyone, welcome back to my channel और मेरे जनल का नाम है वर्षा ब्यूटी की एर्दुए करते हूं आप सब अच्छे होंगे दोस्तों जैसा कि आपने टाइटल में देखी लिया होगा कि आज का टॉपिक है शादी के बारे में क्या में इनसान में कुई कमी जरूर में रहुथ आज में इस वीडियो में आपको कुछ त्प्स देना चाहं deux गोंगेuchen देना चाहूंगी से आपको अपने लाइफ पार्टनर को चुनने में जाए होगी किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए मैं अपने लाइफ पार्टनर को चुनते समय तो चली देख लेते हैं काफी बार हम महीं लाए अपने जीवन साथी के बारे में जब को से सोचती हैं तो काफी डर भी मन में कि पता नहीं शादी के बास जिंदकी कैसी होगी कुब्यों बहरी होगी और हम अक्सर शादी की इच्छा होते हो हुए भी शादी की सामने नहीं रख पाते हैं मतलब कदम नहीं बढ़ा पाते हैं आगे तो आज दोस्तों मैं आपको कु पसंद दिले। तो चली फ्रेंट्स ज़ादा बातें नहीं करते हैं देख ले दे हुवातें कुंसी हैं। जब महिलाएं अपने जीवन साधी के बारे में सोचती हैं तो उनके मन में धेर सारे सपने होते हैं। लेकिन जब संभावित पार्टनर सामने हो तो महिलाएं उनकी खूबियों और खामियों को देखकर सोच में पढ़ जाती है कि उनके साथ लाइफ अच्छी रहेगी या नहीं अक्सर महिलाएं शादी कीचा होने के बावजूद कदम आगे नहीं बढ़ाती क्योंकि अपने लिए सही लाइफ पार्टनर की तलाश करना उनके लिए काफी चैलेंजिंग काम होता है कभी-कभी तो ये तलाश धरूरत से ज़्यादा लंबी खिज जाती है ऐसी सिचेशन में महिलाओं की जिन्दीकी में जो भी पुरुशादे हैं उन्हें वे अपने पैमानों पर परखती रहती है कई बार में पार्टनर की खूबियों से इंप्रेस होने के बावजूद डरती है कि कहीं उनका पार्टनर उनका साथ तो नहीं छोड़ देगा अगर आप भी ऐसी सिचेशन में फसी हैं तो परिशान बतो तो फ्रेंट्स आज मैं आपको ऐसे कुछ संकेत बताने जा रही हूँ जिसकी हेल्प से आपको अपना लाइफ पार्टनर चुनने में असानी होगी तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं कि वो हेलफुल हिंट्स कौन से हैं महिलाओं का करे सम्मान वैसे सिर्फ आप से ही नहीं बलकि हर महिला से बात करते हुए उसे पुरा आदर देता हो महिलाओं के लिए बाचीत में आदर का भाव रखता हो अपने घर परिवार के महिलाओं को पूरा सम्मान देता हो और किसी भी तरह की मुश्किलाने पर भी महिलाओं के साथ पूरे सयम से पेश आता हो ऐसा साती जीवन भर आपकी इज़त करेगा सभाव का अच्छा और खुश मिजाज हो जिन लोगों का दिल बड़ा होता है वो छोटी छोटी बातों में नराज नहीं होते अक्सर कूल रहते हैं और अपने आस पास वालों का भी दिल लगाए रखते हैं ऐसे लोग जहां भी होते हैं वहां सी खुशी का माहौल बना रहता है अगर आपका साथी भी ऐसी है जिसकी कंपटी हर किसी को पसंद आती है तो जो मिलन सार भी है और पूरी तरह से खुश मिजास भी है तो आपको वह हमेशा खुश रखेगा और अगर आपकी किसी बास से दुक्षी भी होंगी आप तो उसके साथ होने पर भी बहुत जल्दी नॉर्मल हो जाएंगी और खुद को हर पल खुश मैसूस करेंगी आप दोनों की बहस भी परिपक्व हो हर रिष्टे में कभी न कभी उतार चड़ाव आते ही हैं इस दोरान एहम बात ये होती है कि इशूस पर बात कैसे आगे बड़े ऐसे में कई बार गहम गहमी भी हो जाती है लेकिन अगर आपका साथी किसी मुश्किल सिती में भी अपना कूल बनाई रखता है और आपकी बातों को संजीत की के साथ सुनता है और आपसे कभी आपका दिल दुखाने की कोशिश की और हमेशा आपको सपोर्ट किया है साथ रहने के लिए पार्टनर पर भरोसा होना बहुत अहम है और या गुन आपके पार्टनर में है तो आप उसके साथ जिन्दकी भर का साथ निभाने के बारे में सोच सकती है इमांदारी पार्टनर अपनी तरफ से इमांदारी से जिस बात के लिए кमिट्मेंट दे दे उसे पूरा करकर दिखाएं अगर वैं आपकी खादिर चैलन्जिंग कामों को पूरा करने के लिए कमिट्मेंट ले या फिर आपके लिए अपने भीतर कोई positive बदलाव लाकर दिखाए जिसे करना आसान ना हो तो आप समझ लेजे कि वे अपने तरफ से आपको कुछ रखने की इमानदार कोशिश कर रहा है ऐसे इंसान में भले ही वो सारी खुबिया ना हो जिनकी आपको चाहा हो लेकिन वे अपने commitment से आपके लिए हमेशा life को अच्छा बनाने की कोशिश करेगा अंचाही चीजों के लिए ना डाले दबाव अगर आपका साथ ही आपके विचारों को पूरा महतव देता है और हर मुद्दे पर आपकी राए पूछता है तो वेनिशनी तरूप से आपका रुक उसके लिए माइन रखता है ऐसा साथ ही आपके साथ कभी गलत तरीके से पेश नहीं आएगा क्योंकि वे आपकी बातों को पूरी तवज़ों देगा और आपकी पसंद ना पसंद की भी कद्र करेगा आपके विचारों को एहमेद देने के साथ वे आपको ऐसे काम करने के लिए भी प्रेशर नहीं डालेगा जिने करना आपको पसंद ना हो बीती बातों को भुला दे अगर आपके साथ ही ने आपसे शुरुआती मुलाकातों में ही अपने पुराने अफेर्स के बारे में आपको बता दिया था साथ ही अब इस पर्ष्ट कर दिया था कि वो सब बाते अब गुजरे जबाने की बात हो चुकी है तो साफ है कि वे आपके साथ एक नहीं शुरुआत करना चाता है और अपनी जिंदिगी को नई सीरे से आपके साथ जीना चाता है तो फ्रेंड्स यही थे मेरे आज की कुछ helpful hints जिसे आप अपने लाइफ पार्टनर को असानी से चुन सकती है और जिसे आपको अपने लाइफ पार्टनर को चुनने में help भी मिलेगी तो एम शूर फ्रेंड्स आज आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो और आपको मेरी टिप्स helpful लगे हो और helpful लगे तो प्लीज गाइस लाइक शेर करना ना भूलेगा कमेंट में जरूर बताएगा कि आपको मेरी ये helpful tips कैसे लगे तो दोस्तों यही थी मेरी आज की वीडियो आशा करती हूँ आपको मेरी ये टिप्स अच्छे लगे होंगे आशा करती है आपको मेरी एडवाइस पसंद आई होगी और पसंद आए तो प्लीज गाइस मेरी इस वीडियो को लाइक शेर करना ना भूलेगा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजेगा अपने फैमिली फ्रेंड्स साथ भी जरूर शेर कीजेगा ताकि उन लोगों की भी हल्प हो सके और वो भी अपने जीवन साथी को चुन के समय इन बातों का ध्यान रख सके तो दोस्तों अगर पसंद आई हो प्लीज लाइक शेर जरूर कर दीजेगा कॉमेंट करके जरूर बदाईगा वीडियो कैसी लगे आपको मेरा टॉपिक कैसा लगा आज का और आप मुझे फोलो कर सकते हैं फेस्बूक और इंस्टाग्राम पे मैं मिलती हो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक किया लभी ओल